हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नए वीडियो में। दोस्तों, हम सब ये तो जानते हैं कि पहले के ज़माने में हमारे पूर्वजों के पास किसी भी प्रकार की आधुनिक चीज़ें नहीं थी जो आज हम लोगों के पास है। फिर भी ऐसे विचित्र और अद्भुत चीज़ें देखने को मिल जाती है जो हमें अचंभित कर देती है। आइए ऐसे ही एक कला Nazca Lines के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। मित्रों, दक्षिण पेरू के रेगिस्तान में स्थित इस जगह पर करीब 80 किलोमीटर के क्षेत्र में ज़मीन से देखने पर कुछ अजीब सी रेखाएँ दिखाई देती हैं। पहली बार साल 1920 में इन Nazca Lines को हवाई जहाज़ से देखने पर यह पता चला कि यह रेखाएँ सिर्फ़ रेखाएँ ही नहीं अलग अलग चित्र बनी हुई है, जिसमें पेड़ पौधे, मनुष्य, बंदर, कुत्ता, मकड़ी, चिड़िया और गिद्ध जैसे सौ से भी ज़्यादा चित्र शामिल हैं। इन चित्रों का आकार 100 फुट से 1200 फुट तक है। इन्हीं रेखाओं को Nazca Lines कहा जाता है, जो कि उस जमाने में इंसानों द्वारा ही बनाई गई है। इन रेखाओं को ज़मीन से लाल पत्थरों को हटाकर बनाया गया है। मित्रों, यह जगह काफ़ी सूखी है और साल भर यहाँ का तापमान करीब 25 डिग्री तक सीमित रहता है, जिसकी वजह से इन रेखाओं को कोई नुकसान नहीं पहुँचा है और यह आसमान से साफ़ तौर पर आसानी से देखी जा सकती है। इस तरह की सटीक आकृतियाँ हज़ारों साल पहले कैसे और किसने बनाई होगी, इसका वैज्ञानिकों ने खूब अध्ययन किया, पर आज तक सिर्फ़ चित्रों को देखकर आश्चर्यचकित होने के अलावा और कुछ नहीं जान पाए।
दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।